Hello friends, welcome back in KS computer. पिछले वीडियो में हमने सीएसएस की पोजीशन प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ा था। आज हम overflow property के बारे में पढ़ेंगे। जब हमारा कंटेंट एलिमेंट से बाहर जाने लगता है तो उसको ओवरफ्लो होना कहते हैं। ओवरफ्लो तभी होता है जब हमने एलिमेंट की हाइट और विड्थ को फिक्स कर रखा हो। ओवरफ्लो को हैंडल करने के लिए हम सीएसएस की overflow property को यूज करते हैं। ओवरफ्लो की चार वैल्यू होती हैं, visible, hidden, scroll और auto. आइए हम देखते हैं कि हम इनको प्रैक्टिकली कैसे कर सकते हैं। तो इसको समझने के लिए मैंने यहाँ पर एक एचटीएमएल फाइल बनाई हुई है और इसमें मैंने एक डिव लिया है और उस पर क्लास लगाई है कंटेनर, और कंटेनर के अंदर मैंने दो और डिव लिए हुए हैं और एक पर क्लास लगाई है पैरा और उसके अंदर कुछ डमी टेक्स्ट डाले हुए हैं। और इसके बाद में एक और डिव लिया है और इसमें मैंने क्लास लगाई है इमेज और इसमें मैंने एक इमेज लगा रखी है और इसके साथ मैंने overflow style dot C S S file को लिंक करवा रखा है। इसमें मैंने इसकी सी एस एस लिख रखी है। यहाँ पर देखिए मैंने कंटेनर वाले डिव की डिस्प्ले को फ्लेक्स कर रखा है ताकि इसके अंदर के जितने भी एलिमेंट हैं वो एक रो में आ जाएं। और फिर उसके बाद मैंने पैराग्राफ वाले डिव पर बॉर्डर लगाया है फाइव पिक्सल का और उसकी हाइट और विड्थ को फिक्स कर रखा है, क्योंकि अगर हम हाइट और विड्थ को फिक्स नहीं करते हैं तो हमारा कंटेंट ओवरफ्लो नहीं करता। और उसके बाद मैंने इमेज वाले डिव पर बॉर्डर लगाया हुआ है फाइव पिक्सल का और इसको भी मैंने हाइट विड्थ दे रखी है और इसको लेफ्ट से मार्जिन दे रखी है हंड्रेड पिक्सल। और इसके बाद मैंने अपनी इमेज को हैंडल कर रखा है और इसकी भी हाइट विड्थ फिक्स कर रखी है। और अब हम इसका रिजल्ट देखते हैं तो इसका रिजल्ट यहाँ पर आ रहा है। यहाँ पर देखिए हमारे जो कंटेंट है ये हमारे डिव से बाहर जा रहा है और यहाँ पर ये वाली इमेज भी हमारे डिव से बाहर जा रही है। अब इसको हैंडल करने के लिए हम overflow property को यूज करते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर लिख देते हैं ओवरफ्लो। ओवरफ्लो की पहली वैल्यू है visible. ओवरफ्लो की डिफॉल्ट वैल्यू visible ही होती है, तो अगर हम ओवरफ्लो visible करते हैं तो इस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। और अब हम करते हैं ओवरफ्लो hidden. तो hidden करने से इसका जो कंटेंट ओवरफ्लो हो रहा है वो हाइड हो जाएगा। इसको मैंने रिफ्रेश किया तो यहाँ से देखिए बाकी का कंटेंट हमारा हाइड हो चुका है। अब इसी तरीके से हम overflow property को इस पर भी लगाते हैं इमेज वाले डिव पर। तो हम यहाँ पर आ रहे हैं और यहाँ पर इमेज वाले डिव में हम overflow property को यूज करेंगे, ओवरफ्लो, और इसको कर देते हैं हम hidden. यहाँ पर एक बात का ध्यान रखिएगा कि हम इमेज पर overflow property यूज नहीं करेंगे। इमेज हमारी जिस डिव के अंदर पड़ी हुई है उस पर हम overflow property को यूज करेंगे। तो ओवरफ्लो को मैंने hidden कर दिया। अब हम इसको सेव करके यहाँ पर चलते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया, ये लेफ्ट और राइट से जितनी भी इमेज हमारी इससे बाहर जा रही थी वो हाइड हो चुकी है। और इसके बाद ओवरफ्लो की अगली वैल्यू है scroll. यहाँ पर मैं कर देता हूँ scroll और इसको मैंने सेव किया और यहाँ पर रिफ्रेश करते ही यहाँ पर हॉरिजेंटली और वर्टिकली एक scroll बार आ जाएगा। इसको रिफ्रेश किया तो ये देखिए scroll बार आ चुका है। हमारा ये वाला जो कंटेंट है ये लेफ्ट राइट से ओवरफ्लो नहीं कर रहा था, लेकिन तब भी इसमें scroll बार आ गया है। अब मैं इमेज वाले डिव पर भी ओवरफ्लो को scroll कर देता हूँ। यहाँ पर मैं कर देता हूँ scroll और इसको सेव करके यहाँ पर करते हैं रिफ्रेश। तो ये देखिए इसमें भी scroll बार आ चुका है। इसको हम हॉरिजेंटली और वर्टिकली दोनों ही तरफ से scroll करके देख सकते हैं। लेकिन अब हम चाहते हैं कि scroll बार तभी आए जब ज़रूरत हो उसकी, तो उसके लिए हम यहाँ पर पैराग्राफ वाले डिव में लगा देते हैं auto. यहाँ पर मैंने लगा दिया auto और auto करके मैं इसको सेव करके रिफ्रेश करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये टॉप बॉटम से तो scroll बार इधर आ रहा है और लेफ्ट राइट से scroll बार नहीं आ रहा, क्योंकि ये लेफ्ट राइट से ओवरफ्लो नहीं कर रहा था। अब मैं इमेज पर भी ओवरफ्लो auto करता हूँ, तो इसके लिए मैं यहाँ पर आऊँगा और यहाँ लिख देता हूँ overflow auto और auto कर दिया और इसको मैंने रिफ्रेश किया तो इसमें दोनों ही तरफ से scroll बार आएगा, क्योंकि इसमें दोनों तरफ से हमारी इमेज ओवरफ्लो हो रही थी। और अगर हम scroll वैल्यू को यूज करते हैं तो हमारा कंटेंट चाहे ओवरफ्लो हो रहा हो या ना, हमारे एलिमेंट में scroll बार आ ही जाएगा। तो मैं यहाँ से इसके कंटेंट को डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर आता हूँ और यहाँ से ये पैराग्राफ में डिलीट कर देता हूँ और इसको डिलीट कर, डिलीट करके हम यहाँ पर आके रिफ्रेश करते हैं। अभी देखिए क्योंकि हमने ओवरफ्लो auto कर रखा था तो यहाँ से scroll बार जा चुका है। अब मैं अगर यहाँ पर ओवरफ्लो कर देता हूँ scroll, तो scroll करके हम इसको जैसे ही रिफ्रेश करेंगे तो इसमें scroll बार आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारी ओवरफ्लो auto और scroll वैल्यू वर्क करती है। ओवरफ्लो ग्रुप की और भी दो प्रॉपर्टी हैं, ओवरफ्लो एक्स और ओवरफ्लो वाई। जब हम लेफ्ट राइट से ही ओवरफ्लो को कंट्रोल करना चाहते हैं तब हम ओवरफ्लो एक्स प्रॉपर्टी को यूज करते हैं, और जब हम टॉप बॉटम से ओवरफ्लो को कंट्रोल करना चाहें तो उसके लिए हम ओवरफ्लो वाई प्रॉपर्टी को यूज करते हैं। तो आइए अब हम चलते हैं और इमेज वाले डिव में ओवरफ्लो एक्स लगाते हैं, ओवरफ्लो हाइफन एक्स, और ओवरफ्लो एक्स हम कर देते हैं hidden. हमने टॉप बॉटम से hidden कर दिया ओवरफ्लो को, और इसी तरीके से मैं इसको एक बार कॉपी कर लेता हूँ और ओवरफ्लो वाई कर देते हैं हम scroll. यहाँ पर मैं कर देता हूँ scroll और इसको सेव करके हम यहाँ से रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये टॉप बॉटम से तो स्क्रॉल बार आ रहा है, लेकिन ये लेफ्ट राइट से जितनी इमेज ओवरफ्लो हो रही थी वो हाइड हो चुकी है। तो इस तरीके से आप overflow property को यूज कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में केवल इतना ही। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.